जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे पहली बात है, वो ये है कि किसी भी कर्म से होता क्या है। कोई भी कर्म, चाहे आप अच्छे करो चाहे बुरे करो, उस कर्म से एक खास तरह की हैबिट आपके अंदर जनरेट होती है, एक आदत। धीरे धीरे वो जो कर्म होता है, उस कर्म को लगातार लंबे समय तक अगर आप करते हो तो आहिस्ते आहिस्ते एक समय ऐसा भी आता है जब वो कर्म आपके अंदर खास तरह के संस्कार को भी बना देता है। जैसे अगर कोई इंसान किसी लत में है तो किसी भी लत की शुरुआत इंसान शौक से करता है या किसी के कारण से करता है, लेकिन लत की जब शुरुआत होती है और लंबे समय तक लत का सेवन करता है किसी भी एडिक्शन, तो एक समय वो लत उसे पकड़ लेती है और वही उसका संस्कार हो जाता है। संस्कार को ही हम कह सकते हैं प्रोग्रामिंग तैयार हो जाती है। अब प्रोग्रामिंग जब तैयार हो जाती है तो बहुत सारी चीज़ें वो इंसान ऑटो मोड में करते रहता है। ऑटो मोड में करने का मतलब है, मान लो जिस किसी को किसी चीज़ की खाने पीने की लत लग गई, जैसे मान लो कोई आदमी ड्रिंक करने लगा, कोई कोई पान मसाला, कोई पान ही खाने की किसी की आदत लग गई, कोई स्मोकिंग करने की किसी को आदत लग गई, तो वो हर बार सोच समझ के नहीं करता, ऑटोमेटिक उसे वो चीज़ें हो जाती हैं संस्कार के कारण से।